मेंबर्स, क्या भेल और हुडको स्टॉक वापस ऊपर आएंगे? कौन से स्टॉक है इनमें से जो वापस ऑल टाइम हाई मार सकते हैं? देखो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं बहुत सारे स्टॉक में क्या न्यूज है, स्टॉक में टेक्निकल चार्ट्स क्या है और इन्वेस्टर्स को क्या करना चाहिए। तो वीडियो एंड तक देखिएगा, कोई डाउट है कमेंट जरूर कीजिएगा। और देखो आज ज्यादातर डाउट जो है, अ, मैंने हमारे जो डेली पार्ट टू आता है, ठीक है, जैसे कि ये वाला टाइप का वीडियो, ठीक है, वो यहाँ पे मैंने प्योर कवर कर दिया, आप जाके जरूर चेकआउट कर सकते हैं। आज यहाँ पे पौने दस बजे पुश हो जाएगा। और यस्टरडे में कुछ वीडियोस रखे हैं, नेक्स्ट वीक में मार्केट मोमेंटम कैसी रह सकती है, इन्फ्लेशन का डेटा, नए आईपीओ आने वाले, वो डिटेल यहाँ पे कवर की है। ढूंढ कर भी नहीं मिलेगा, ऐसे दो रिस्क है तो इसके स्टॉक, हालांकि लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही अच्छे, जाके जरूर चेकआउट कर सकते हैं। और यहाँ पे ये बड़ा वीडियो है, जाके देखिएगा कि मार्केट में कुछ न्यूज चल रही है, रिपोर्ट चल रही है, जिसकी वजह से मार्केट में मैनिपुलेशन होती है। आप जाके ये वीडियो जरूर चेकआउट कीजिए। ये प्योर मैनिपुलेशन जियो फाइनेंस में हुआ था, जी स्टॉक में हुआ था, अभी टाटा सन्स में हो रहा है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। एंड अगर टेलीग्राम में नहीं है जाके जरूर जुड़ेगा, सर्च करना है my StockMarket Funda Telegram channel के अंदर। क्लियर? चलो फटाफट स्टार्ट कर लेते हैं। अब देखो शॉर्ट एंड सिंपल में हम लोग कुछ स्टॉक डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले भेल का स्टॉक डिस्कस करेंगे। सी, बहुत सारे लोगों की क्वेरीज आती है तो हम लोग वन बाय वन क्वेरीज आपकी शॉर्ट आउट करेंगे। सबसे पहले अगर भेल लेने जाए, सर भेल कहां तक जा सकता है? आपने तो ये बोला था कि ये सौ को क्रॉस भी नहीं करेगा, काफी रिस्की स्टॉक है, आज तो ये ढाई सौ पे ट्रेड करा है, ठीक है, आप तो गलत साबित हुए, मुझे गलत साबित करने वाले बहुत हैं, ठीक है, गलत साबित हुए, डेफिनेटली सही बात है। लेकिन देखो मैं सिंपल वर्ड आपसे पूछना चाहूंगा, क्या मार्केट में कोई मैनिपुलेशन स्टॉक नहीं होते? होते हैं ना। मार्केट में कितना मैनिपुलेशन होता है, कोई लोग अच्छा मैनिपुलेशन करते हैं, कोई लोग खराब मैनिपुलेशन करते हैं। खराब जिनको नहीं पता है, कुछ स्टॉक्स मेरे पास है जो स्टॉक सिर्फ और सिर्फ ऊपर जाते हैं और बाद में लोअर सर्किट में स्टॉक में अटका देते हैं आप लोगों को, ठीक है, वो बोलते हैं ऑपरेटर मैनिपुलेशंस। ऐसा मुझे एक स्टॉक का नाम एग्जैक्टली तो याद नहीं है, ऑयस्टर करके कुछ स्टॉक था जो हमारे व्यूअर ने पूछा था और मैं क्लियर बोला था भाई ये मैनिपुलेटेड स्टॉक है, ठीक है, ये वाला स्टॉक देखो यहाँ पे सी, आपको बताना चाहूंगा, थोड़ा सा लोड लेने दो। देखो आप देख सकते हैं यहाँ पे मुझे एक सर ने पूछा था कि सर क्या ये स्टॉक में एंट्री करनी चाहिए, मुझे क्लियर पता था कि यहाँ पे मैनिपुलेशन हो रही है क्योंकि स्टॉक सर्किट में नहीं जाता लेकिन सर्किट के पास ऊपर रह के खड़ा हो जाता। हाँ देखोगे ऐसी सीढ़ियां बनाता है स्टॉक और बाद में सीधी लोअर सर्किट मारता है, ठीक है, आपको एग्जिट करने का भी मौका नहीं मिलता। और मार्केट जितना भी खराब हो, मार्केट जितना भी वर्स्ट हो, स्टॉक ऊपर जाता है, ठीक है। उसके बाद एक, एक टाइम ऐसा था कि आपको सीधा ट्रैप करवा देता है। तो ऐसे मैनिपुलेशन होते हैं, खराब मैनिपुलेशन, कुछ अच्छे मैनिपुलेशन होते हैं जैसे कि बेल जैसे स्टॉक में। देखो बेल में हुआ क्या है, बेल को अगर आप देखोगे बहुत सारे ऑर्डर्स मिले, अभी एनटीपीसी से ऑर्डर मिला है साढ़े नौ हजार करोड़ का। आप बोलो सर ये तो ऊपर जाना चाहिए डेफिनेटली, ठीक है। अब मार्केट में न्यूज ये चल रही है कि स्टॉक तीन, तीन सौ तक जा सकता है।
हालांकि ध्यान से सुनेगा, जिनके पास भेल का स्टॉक है, सिर्फ इतना समझिए इन्वेस्टर्स कि भेल को बिल्कुल भी प्रॉफिट मार्जिन नहीं मिलता है। जितने भी ऑर्डर्स हो, जैसे कि ये साढ़े नौ हजार करोड़ का, मान लो पच्चीस हजार करोड़ का क्यों ना मिले, मान लो पूरे भारत के ऑर्डर क्यों ना मिले, लेकिन अगर कंपनी के पास मार्जिन नहीं होता, बोलते हैं ना मुनाफा, आप कितना परसेंट मुनाफा लेते हैं ऑर्डर में से, वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर ये साढ़े नौ हजार का करोड़ का ऑर्डर है, अगर इनमें से सिर्फ दो परसेंट मिलता है कंपनी को as a profit, operating profit, तो बहुत कम है, क्योंकि वो ऑपरेटिंग प्रॉफिट कंपनी यहाँ पे हैंडल नहीं कर पाती और समहाउ कंपनी लॉस में चली जाती है। और उसी की वजह से आप देखोगे करंट साल के अंदर कंपनी लॉस मेकिंग है, ठीक है, करंट साल के अंदर कंपनी लॉस मेकिंग है। आप देखोगे, देखो एक टाइम में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था इक्कीस परसेंट, तब उसमें पूरे साल का ऑर्डर था साढ़े नौ हजार का, माफ कीजिएगा, साढ़े नौ हजार करोड़ का प्रॉफिट, तो इक्कीस परसेंट का यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट था, तो उस कंपनी ने ईपीएस काफी अच्छी जनरेट की थी। लेकिन उसके बाद देखो twenty twenty, twenty twenty one company यहाँ पे लॉस मेकिंग है। दो हजार बाईस थी इसमें प्रॉफिट में आई, लेकिन वापस अभी लॉस में चली गई, ठीक है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट वन परसेंट से बढ़ता ही नहीं है, ये बहुत गलत चीज है, ठीक है। तो पॉइंट ये आ जाता है कि इनको ऑर्डर्स मिल रहे हैं, नहीं मिले ऐसे नहीं है, लेकिन बंदा प्रॉफिट जनरेट नहीं कर पा रही है। तो आप ये समझो कि जो लोग भेल में इन्वेस्टर्स है, भाई अगर ये कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट जनरेट नहीं कर पाई है तो आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों ये स्टॉक पच्चीस पे दिखेगा, ठीक है। आज भले आपको पच्चीस सौ, अब अभी आपको ढाई सौ का दिखाई दे रहा है, क्या पता ये स्टॉक तीन हजार पे भी चला जाए, कोई कह नहीं सकते, ठीक है। जैसा कि यहाँ पे स्टॉक में एक टाइम देखना, दो हज़ार सात में स्टॉक साढ़े तीन सौ पे था, उसके बाद वापस साढ़े तीन सौ पे कब आया था, दो हज़ार दस में, ठीक है। और फिर स्टॉक चला गया था सीधा सेवेंटी सेवन पे, फिर पुल बैक किया था दो सौ पे। आज ये स्टॉक दो हज़ार दस का भी हाई टेस्ट करता हुआ नहीं दिखाई दिया, कितने चौदह साल हो चुके हैं, ठीक है। उस टाइम पे तो कंपनी प्रॉफिटेबल थी मेरे भाई, प्रॉफिटेबल थी। तो आप ये समझो ये चीजें नेगेटिव है कंपनी के लिए, तो इसको अवॉइड कैटेगरी में रखो। स्टॉक जितना ऊपर जा रहा है ट्रेलिंग सपोर्ट रखो, जब गिरेगा बहुत फाड़ू गिरेगा, आप हैंडल नहीं कर पाओगे। तो ये बात ध्यान में रखिएगा, भेल स्टॉक और आपका सपोर्ट कितना होना चाहिए दो सौ का। अगर दो सौ टूटा तो इसको सीरियस नोट पे इतना टाटा बाय बाय कर देना, क्योंकि अगर नहीं करोगे आप बोलोगे सर मैं पकड़ के रखूंगा, पता नहीं कब पांच साल चार साल छह साल में आपका वैल्यू मिले वापस, ठीक है। केयरफुल है ना, भेल स्टॉक बहुत ही खराब कंपनी अभी के लिए तो दिखाई देती है, और हाँ प्योर मैनिपुलेशन है। उसके अलावा hudco की बात करें तो hudco अगर देखोगे, सी यहाँ पे मैं hudco डिस्कस करना चाहूंगा, कहां पे गया hudco, एक सेकेंड, चलिए यहां पे डिस्कस कर लेते हैं hudco. ओके, अब देखो hudco की बात करें जाए, hudco वापस ऊपर जाने के लिए कोशिश कर रहा है। सी हम लोग हुडको यहाँ पे भी देख लेते हैं, 19 का पी है अभी के लिए, एंड कंपनी सेम गवर्नमेंट है, लेकिन इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 34% है। और देखो हमेशा वैसी कंपनी चूज करनी चाहिए जिसमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन अच्छा हो। अगर वन वर्ड में पूछे तो हुडको और ऊपर जा सकता है, यहाँ से वापस एक ऑल टाइम हाई टेस्ट कर सकते हैं। अभी 3 दिन पहले यहाँ पे इनको जो महाराष्ट्र स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड है उसमें से कुछ यहाँ पे मिला है कि भाई एमओयू साइन होता हुआ दिखाई दिया, कुछ बेनिफिट होता हुआ दिखाई दिया, जिसकी वजह से हुडको वापस आपको ऊपर जाता हुआ दिखाई दे सकता है। अब इसका सपोर्ट कहाँ पे स्टॉक का, तो कि 175 का है, ठीक है। अब ये सपोर्ट टूटा तो शॉर्ट टर्म के लिए 125 आएगा, जो मैं रेयर केस बता रहा हूँ, ऐसा नहीं होगा अभी के लिए, ये रेयर केस है अगर कुछ वर्स्ट हुआ तो। लेकिन अभी एक के लिए बात करने चाहिए तो स्टॉक ऐसा लग रहा है टाइम स्पेंड कर रहा है, ठीक है। आपका ब्रेकआउट स्टॉक का 215 के ऊपर है, जैसे ही 215 ये क्रॉस करके क्लोजिंग दे देगा ये स्टॉक 240 जाएगा। तो अगर कोई पूछे सर लॉन्ग टर्म के लिए अभी कैसा है, स्टील कोई इश्यूज नहीं है, स्टील कोई प्रॉब्लम नहीं है, वापस ये ऊपर जा सकता है, थोड़ा टाइम लेके जाएगा क्योंकि वर्टिकल मूव किया है स्टॉक ने, ठीक है। तो हुडको में अभी के लिए कोई इश्यूज नहीं है, वापस ऊपर जा सकता है, पॉजिटिव स्टॉक है, ओके। चलिए बात करते हैं nbcc भेल स्टॉक के बारे में। माफ कीजिएगा, भेल तो हो चुका है nbcc. अब देखो nbcc ने यहाँ पे एमओयू साइन किया है भेल के साथ, यानी कि भेल की जितने भी ऑफिस बिल्डिंग से ऐसा कुछ है, मैंने न्यूज सुनी है, तो वो, अ, पूछा पूरा बोलते हैं ना रीडिजाइन करता हुआ दिखाई दिया है nbcc. तो हम लोग nbcc देख लेते हैं एक बार के लिए स्टॉक कहाँ पे ट्रेड करा है, ठीक है। nbcc देखो ब्रेकडाउन करता हुआ दिखाई दिया है। हालाँकि अगर कोई पूछे तो क्या पैनिक करना चाहिए, तो अभी पैनिक मत करना। स्टॉक में मुझे क्लियर कट अभी नेक्स्ट सपोर्ट दिखाई दे रहा है 120 से 100 का, जो यहाँ पे बेस क्रिएट करेगा और वापस स्टॉक ऑल टाइम हाई मारेगा। देखो ये कंपनी कैसी है पता है, ये कंपनी nbcc में कंसिडर करना चाहूंगा 56 पे पीई ट्रेड करती है। आज नहीं तो स्टॉक कल ऊपर ही आएगी, डेट फ्री कंपनी है और इसका मार्जिन बहुत कम है। हमेशा याद रखो कम ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन वाली कंपनी कम भागती है क्या, और वॉलेटाइल भी ज्यादा होती है। जिसके ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन अच्छे हो, जो 20%, 30%, 40% आए, वो कंपनी आपको सबसे पहले रडार पे रखनी है, ठीक है। लॉन्ग टर्म के लिए पूछते हैं ना सर, लॉन्ग टर्म, लॉन्ग टर्म कौन सा, कौन सा स्टॉक है, बस वो कंपनी पकड़ो जिसके ऑपरेटिंग मार्जिन 30% से ज्यादा है, ठीक है। वो कंपनी आपके लिए बेस्ट बेस्ट रिटर्न देगी और आप फंस भी जाए तो आपको पैनिक नहीं होगा। तो अभी के लिए कौन सा आपको बेनिफिट लग रहा है, तो कि हुडको भेल nbcc से स्टॉक अच्छा है, लेकिन उसमें 5% के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है जो हर साल ही कंपनी मैनेज करते हैं, तो अच्छी बात है, ठीक है। अब कंपनी यहाँ पे इसका ग्रो आ रहा है तो हल्का सा ग्रोथ है, तो इसकी वजह से ये बंदा ऊपर सस्टेन नहीं कर पा रहा। आप nbcc, माफ कीजिएगा, आप हुडको देखोगे सस्टेन कर पा रहा है, तो आपको nbcc में क्या करना है, नीचे मिले तो वहां पे ऐड करना है, ठीक है। तो 120 100 का लेवल आपके लिए बेस्ट हो जाता है, वहां पे सोचिएगा जरूर nbcc, अ, हाँ nbcc को।
ओके, अगला बात हो जाता है SJVN. अब देखो SJVN को ऑर्डर्स मिल रहे हैं, हम लोग SJVN का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देख लेते हैं, ठीक है। कहाँ पे SJVN? सी यहाँ पे है। 53 की पी अभी के लिए दिखाई दे रही है और स्टॉक का ऑपरेटिंग मार्जिन कितना है तो क्या देखो 74 से 67, यानी कि 50% से ज्यादा ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है। अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। आप देखोगे कंपनी ने हालांकि लॉन्ग टर्म के अंदर एक ही प्रॉफिट जनरेट किया, एक ही रेंज में प्रॉफिट जनरेट किया है। तो हम लोग पहले देख लेते हैं SJVN कहाँ पे है। सी SJVN यहाँ पे SJVN देखो दिख रहे हैं आप यहाँ पे 60% से, मतलब माफ कीजिएगा 30% से ऑपरेटिंग मार्जिन ज्यादा है, तो ये 20 डीएमए को अभी के लिए रिस्पेक्ट कर रहा है। हालांकि इसका पीई अभी ज्यादा है, ग्रोथ इतनी ज्यादा नहीं है, लेकिन इनको ऑर्डर्स मिल रहे हैं जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये कुछ न्यूज पॉजिटिव है जिसकी वजह से लॉन्ग टर्म में ये भी अच्छा रिटर्न देखे जा सकता है। आप देखोगे स्टॉक ने लाइफ टाइम हाई को क्रॉस किया है, nbcc ने ऐसा कुछ नहीं किया था, I am sure आप लोगों ने देखा होगा nbcc ने कुछ नहीं किया था। तो अब ऐसे स्टॉक सरकारी रडार पे रखिए जिसके ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 30% से ज्यादा है, जो मार्जिन मेंटेन कर रहा है और लॉन्ग टर्म के लिए अच्छे रिटर्न देखे जा सकता है। तो ये भी अच्छा है, अभी के लिए पॉजिटिव है। अगर आप पूछो फ्रेश एंट्री तो मैं आपको बोलूंगा थोड़ा वेट करना होगा, फ्रेश एंट्री का काम हो चुका है, स्टॉक अभी टाइम स्पेंड करेगा। आपकी फ्रेश एंट्री 100 से 80 के बीच में होनी चाहिए, या फिर ये स्टॉक एक बार के लिए 140 क्रॉस करे तब होनी चाहिए, ठीक है। तो लेवल देखिएगा, स्टॉक अभी भी पॉजिटिव है। इसके अलावा यहाँ पे आप देखोगे कहाँ पे गया, सी पीएसयू बैंक्स, यूको बैंक जैसे स्टॉक। यूको बैंक की अगर मैं बात करने जाऊँ तो यहाँ पे देखो यूको बैंक आप देखोगे ये भी पॉजिटिव है, इसके भी हम लोग ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देख लेते हैं। हालांकि बैंकिंग स्टॉक है और इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन अभी के लिए तो फाइनेंस के लिए नेगेटिव है, लेकिन बंदा ऑपरेट प्रॉफिट अच्छा जनरेट कर रहा है, ठीक है, प्रॉफिट अच्छा जनरेट कर रहा है। आप देखोगे अभी तक का लाइफ का सबसे हाईएस्ट है। अब न्यूज पता है क्या है यहाँ पे कि इंडियन बॉन्ड्स यहाँ पे ग्लोबल मार्केट में ऐड होते हुए दिखाई दे सकते हैं, इसकी वजह से यूको बैंक भी यहाँ पे सस्टेन करा है। तो अभी भी यूको बैंक पॉजिटिव है, जिनको पास है टेंशन नहीं लेना है। पीएसयू जितनी भी बैंकिंग स्टॉक्स है, bank of Maharashtra, UCO bank, IOB वगैरह वगैरह, वो पॉजिटिव है। स्टॉक ऐसा लग रहा है टाइम स्पेंड करेगा, वापस ये स्टॉक ब्रेकआउट करेगा, ठीक है। स्टॉक में एटी रुपीज के लेवल से वहां से एक प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है। तो यूको बैंक पॉजिटिव है, अभी पैनिक मत कीजिएगा, स्टॉक सपोर्ट है। फ्रेश एंट्री अगर पूछे लॉन्ग टर्म के लिए तो फिफ्टी रुपीज के आसपास अच्छी बैठी है, फिफ्टी से लेके फोर्टी फाइव इसको जरूर रडार पे रख सकते हैं। उसके अलावा अगर कोई स्टॉक बाकी बचा है तो हम लोग देखते हैं यहाँ पे HCC and Tata Motors. तो हम लोग HCC देख लेते हैं, ठीक है। HCC कहाँ पे? सी यहाँ पे है। इसके भी ऑपरेटिंग मार्जिन देख लेते हैं मेंबर्स। देखो 34 की पी है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 16% के हैं। तो मैंने आपको क्या सिखाया था, 30% से मार्जिन ज्यादा हो तो वो लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा स्टॉक है, वरना थोड़ा प्रॉब्लम हो सकती है, कंपनी सस्टेन नहीं करेगी। और इसके रिजर्व्स भी देखो, रिजर्व्स ऑलमोस्ट नेगेटिव में चल रहे हैं। तो जब तक इसके ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 30% से ज्यादा नहीं होते तब तक आपको ये स्टॉक को भी लॉन्ग टर्म के लिए नहीं देखना है। हाँ, शॉर्ट टर्म में मोमेंटम हो सकती है। तो अगर बात करनी चाहिए अभी के लिए तो आप ये समझो कि स्टॉक सपोर्ट ले रहा है।
यहाँ पे मुझे लगता है कि स्टॉक का अगर फ्रेश एंट्री का सोच रहे हैं आप लोग तो 32 से 28 के बीच में सोचेगा। अभी स्टॉक टॉप सी लेवल पे सस्टेन तो नहीं किया था, फ्रेश ब्रेकआउट 44 के ऊपर है तो स्टॉक 50 55 तक जा सकता है। अभी के लिए स्टील कंपनी में कोई नेगेटिविटी नहीं है, स्टॉक अभी भी पॉजिटिव है लॉन्ग टर्म के लिए, लेकिन स्लो है, ठीक है। और जैसे कि आप देख सकते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कम होने की वजह से स्टॉक लाइफ टाइम हाई को क्रॉस नहीं किया है। तो हमेशा मेरा थंब थंब रूल याद रखिएगा, जिसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 30% से ज्यादा हो वो कंपनी आपको जरूर रडार पर रखनी है। अगर वो प्राइवेट हो या पब्लिक हो, मतलब कोई भी हो, प्राइवेट या गवर्नमेंट की, दोनों में आप वो चीजें फोकस कर सकते हैं। तो अभी भी ये स्टॉक पॉजिटिव है, लेकिन अगर किसी की वैल्यू आ जाती है, शॉर्ट टर्म का भी है, तो एग्जिट का सोचिएगा पहले सबसे। एंड आखिरी पॉइंट आ जाता है टाटा मोटर्स। तो टाटा मोटर्स में आज मोमेंटम पॉजिटिव थी फ्राइडे थर्सडे को। अब स्टॉक सौ हजार के ऊपर सस्टेन करे, अगर मुझे कोई पूछे सर ये तो पॉजिटिव हो रहा है, हजार के ऊपर सस्टेन करा है तो पॉजिटिव है। अब देखो एक चीज आप कर सकते हैं, मैंने आपको क्लियर बोला था कि हजार के ऊपर सस्टेन करने देना, उसके बाद सोचिएगा। तो कोई फ्रेश एंट्री का सोच रहा है तो एक कम से कम दो तीन दिन और वेट कर लीजिए, वर्किंग दो से तीन दिन। अगर ये सस्टेन कर लेते हैं हजार के ऊपर तो आपका फाइनल सपोर्ट हजार होना चाहिए। उसके बाद जहां पे जाए स्टॉक को जाने दो, फिर पंद्रह सौ जाए, सोलह सौ जाए या दो हजार जाए। सिर्फ उतना ध्यान में रखिएगा कि अगर आने वाले वर्किंग तीन चार दिन के अंदर हजार के ऊपर सस्टेन कर गया तो स्टॉक और ऊपर जा सकते हैं, कम से कम बीस तीस परसेंट रिटर्न और देके जा सकता है। लेकिन वो नहीं किया तो स्टॉक यहां से फॉल कर सकता है। तो short term, short and simple में ध्यान में रखिएगा, हजार का लेवल मेंटेन होना चाहिए आने वाले कम से कम तीन चार वर्किंग डेज के अंदर। होप आज का वीडियो पसंद आएगा, समझ में होगा, कोई डाउट रहता है कमेंट कर देना। टेलीग्राम में नहीं है जाके जरूर जुड़ेगा, और अगर हमारी इन्वेस्टर्स कम्युनिटी ज्वाइन करना चाहते हैं हमारे लिंक से Demat अकाउंट ओपन करके ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।